दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं desh rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में विधानसभा चुनाव है। विधानसभा चुनाव को लेकर तमाम तैयारियां जोरों पर हैं, चाहे वो चुनाव लड़ने के इच्छुक लोग हैं और चाहे राजनीतिक पार्टियां, इस समय सभी रणनीति बना रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी अपने सड़सठ प्रत्याशियों की सूची जारी कर चुकी है, जिसके बाद से भाजपा के अंदर अभी भी भगदड़ का दौर जारी है। कांग्रेस अपने बत्तीस कैंडिडेट की सूची जारी कर चुकी है और कांग्रेस की स्थिति यह है बत्तीस प्रत्याशियों की सूची जारी करने के बाद कि कांग्रेस के प्रभारी दीपक बाबरिया को लगातार घेराव का सामना करना पड़ रहा है। आज तो एक बार स्थिति ऐसी आ गई कि दीपक बाबरिया रोने लगे। खैर, ये चुनाव है और चुनाव के अंदर इमोशनल ब्लैकमेलिंग, भावनात्मक लगाव, प्रेशर पॉलिटिक्स, गुस्सा, ये सब चलता है, सब सामने आता है। टिकट वितरण के बाद अब नामांकन का काम भी जोरों पर है और आप लगाएं तो फिर नौ, दस, ग्यारह, बारह, चार दिन रह गए। आज रविवार है, अगले चार दिन नामांकन प्रक्रिया में बहुत तेजी आएगी। हरियाणा के अंदर बड़े नाम कुछ नामांकन कर भी चुके हैं, लेकिन अब नौ तारीख से यानी कि सोमवार से लेकर के और बारह तारीख तक ये नामांकन का दौर तेजी से जारी रहेगा। इस बीच में भाजपा भी और कांग्रेस भी अपने जो बाकी जो प्रत्याशियों की सूची जारी करनी है वो भी कर देंगी। इस वीडियो में मैं आपके साथ एक विशेष चर्चा में हूं और चर्चा ये कि क्या राजनीति के अंदर जो जातिगत बात चलती है उनका कितना प्रभाव है और विधानसभा चुनाव जीतने के लिए खासकर क्योंकि लोकसभा चुनाव देश के मुद्दे पर होता है और उसके बाद में सभी चुनाव, चाहे वो विधानसभा का है, चाहे वो शहरी पंचायतों का है, ग्रामीण पंचायतों का है, इसके अंदर जाति, समाज, क्षेत्र ये सब मायने रखते हैं। विधानसभा चुनाव को लेकर तमाम जो दल हैं, समाज हैं, चाहे वो पंजाबी समाज है, चाहे वो वैश्य समाज है, चाहे वो ओबीसी बीसी समाज है, अपनी भागीदारी के लिए इस समय पूरी बात कर रहा है। और मैं आपके साथ इस वीडियो में चर्चा में इस बात को लेकर हूं कि क्या पंजाबी समाज को इस चुनाव के अंदर कुछ विशेष मिल सकता है और वो कौन से विधानसभा क्षेत्र हैं जहां पर कि कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी पंजाबी समाज के नेताओं को तरजीह दे सकती हैं। अभी तक जो सूची जारी हुई है, भारतीय जनता पार्टी ने सड़सठ सदस्यों की सूची जारी की है, सड़सठ कैंडिडेट्स की, जिसमें सात पंजाबी समाज के हैं, यानी कि लगभग दस परसेंट से ज़्यादा। और कांग्रेस ने जो अभी सूची जारी की है वो बत्तीस सदस्यीय है, बत्तीस कैंडिडेट उन्होंने घोषित किए हैं, उनमें मात्र एक पंजाबी हैं, बीबी बत्रा, रोहतक के विधायक। कह सकते हैं कि कांग्रेस ने अभी केवल अपने विधायकों की और विधायकों के अलावा दो या तीन नाम और दिए हैं, तो इस लिहाज से जो अगली सूची आएगी उस पर नज़र रहेगी।
इस वीडियो में अगर मैं आपसे बात करूं तो कुछ ऐसे विधानसभा क्षेत्र जिन पर पंजाबी समाज दावेदारी कर रहा है, क्या कांग्रेस उनको तरजीह देगी और क्या भारतीय जनता पार्टी बाकी बची हुई सीटों में जो 23 बाकी हैं उनमें किस समाज को कितना वजन देगी। हालांकि जातिगत समाज की बात करना किसी प्रकार से उचित तो नहीं माना जाता, लेकिन विशुद्ध राजनीति ऐसी है कि जाति के बिना बात बनती नहीं। अगर मैं ये कह दूं कि खासकर राजनीति के अंदर जाति है कि जाति नहीं, मैं कई बार आपसे कहता रहा हूं। तो जो आपको बता रहा था कि पंजाबी समाज की बात, मेरी आज हिसार, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र कुछ स्थानों पर पंजाबी समाज के लोगों से और अन्य समाज के लोगों से बात चल रही थी। बात यह भी आ रही थी कि कौन कैंडिडेट हो सकता है, किसको टिकट मिलना चाहिए। अगर मैं आपसे हिसार की बात करूं, हिसार विधानसभा की, हमने एक वीडियो शेयर किया था, आप इसको देख भी सकते हैं, जिसमें हमने बताया था कि कांग्रेस की 90 सदस्यीय सूची ये हो सकती है। तो हिसार को लेकर के लोगों का जो मत था, जो हिसार के लोग चाहते हैं खासकर, या हिसार की जनता की जो आवाज़ है, उसके अंदर एक बात निकल करके आई। उनमें कुछ कांग्रेस के वर्कर भी थे और कुछ सामाजिक संगठनों के लोग भी। हिसार के लिए भारतीय जनता पार्टी अपना कैंडिडेट घोषित कर चुकी है। भारतीय जनता पार्टी ने वहां पर जो कमल गुप्ता हैं, वहां के विधायक थे 2014 और 19 के, वर्तमान सरकार के वजीर हैं, उनको अपना टिकट दिया है। सावित्री जिंदल की नाराजगी थी, लेकिन लगता नहीं है कि सावित्री जिंदल अब चुनाव मैदान में होंगी, क्योंकि उनके बेटे नवीन जिंदल सांसद हैं और इस समय कहीं ये बात चल भी नहीं रही। अगर मैं आगे की बात करूं तो गौतम सरदाना जो मेयर हैं नगर निगम के, उनकी बात भी आई थी, लेकिन कहीं ऐसा लगता नहीं कि गौतम सरदाना चुनाव मैदान में हो, क्योंकि कमल गुप्ता का जो पोस्टर जारी हुआ उस पर गौतम सरदाना भी और सावित्री जिंदल भी, दोनों नेताओं के फोटो थे। कांग्रेस के कैंडिडेट के तौर पर जो एक और नाम चला वो है वहाँ के जो पूर्व मंत्री थे, तीन बार विधायक रहे ओपी महाजन, दो बार निर्दलीय चुनाव जीते थे और एक बार राजनीतिक पार्टी से चुनाव जीते। ओपी महाजन साहब तीन बार विधायक रहे, हरियाणा सरकारों में वजीर रहे, चौधरी बंसीलाल की सरकार में भी मंत्री रहे, चौधरी भजन लाल की सरकार में भी मंत्री रहे। ओपी महाजन की धर्मपत्नी सुमित्रा महाजन राज्यसभा की सदस्य रही। ओम प्रकाश चौटाला ने उनको जब इंडियन नेशनल लोकदल की सरकार थी तो राज्यसभा में भेजा था सुमित्रा महाजन को। congressparty की तरफ से यहाँ जो टिकट के दावेदार हैं ओपी महाजन साहब के पोते लोकेश महाजन, लोकेश महाजन का नाम भी कांग्रेस के कंसीडर कैंडिडेट की सूची में है, लेकिन वहाँ जो पैरेलल नाम चल रहे हैं बजरंग दास गर्ग और लोकेश गर्ग महाजन। स्थानीय लोगों की मांग की बात करूं या जो मैंने आपको बता रहा था कि जो बात चल रही थी, अधिसंख्य लोगों का मत है कि यहाँ पर ओपी महाजन के बाद किसी पंजाबी समाज के चेहरे को टिकट नहीं मिला, किसी ने स्थान नहीं दिया, और अगर लोकेश महाजन को congressparty अपना कैंडिडेट बनाती है तो वहाँ का चुनाव कुछ अलग होगा।
हिसार के लोगों का एक मत और था कि अगर हिसार में लोकेश महाजन के रूप में पंजाबी समाज का कैंडिडेट दिया जाता है तो फिर वो हिसार के साथ साथ फतेहाबाद, हांसी, बरवाला, ये कई स्थान ऐसे हैं। बरवाला में वेद नारंग विधायक रहे इंडियन नेशनल लोकदल के। अगर मैं आपसे फतेहाबाद की बात करूं तो फतेहाबाद के अंदर कई पंजाबी नेता वहां पर सक्रिय रहा करते थे। अगर हांसी की बात करें तो हांसी में अमीर चंद मक्कड़ से जो राजनीतिक सफ़र शुरू हुआ था वो आज तक जारी है, वहाँ पर विनोद भ्याना विधायक हैं। तो इन सभी विधानसभा क्षेत्रों में हांसी, हिसार के आसपास पंजाबी समाज का आधिपत्य है और पंजाबी समाज वहाँ पर कांग्रेस के लिए मददगार भी हो सकता है, क्योंकि जिस पार्टी को अगर टिकट में वंचित रखा जाता है जिस समाज को, तो फिर वहाँ उनके लिए कुछ ना कुछ रोष और क्रोध जरूर हुआ करता है। अगर मैं आगे की बात करूं तो यमुनानगर विधानसभा सीट के लिए श्याम सुंदर बत्रा का नाम कांग्रेस की तरफ से चल रहा है और वहाँ भी लोग चाहते हैं। हालांकि अरोड़ा साहब को वहाँ टिकट दिया हुआ है भारतीय जनता पार्टी ने। अगर आगे की बात करें तो सिरसा में गोकुल सेतिया का नाम प्रमुखता से लिया जा रहा है कि वहाँ उनको होना चाहिए। मोहित ग्रोवर के लिए पंजाबी समाज और गुरुग्राम के लोग मांग कर रहे हैं कि मोहित ग्रोवर ग्रोवर का नाम होना चाहिए। इसके साथ ही और तमाम कई ऐसी विधानसभा सीटें हैं। हालांकि फरीदाबाद और बड़खल विधानसभा पर भी मांग रही है, लेकिन क्योंकि यहाँ पर कोई ऐसा पंजाबी चेहरा नज़र नहीं आता कि जो विधानसभा चुनाव लड़ने में सक्षम हो और या वहाँ तक पहुँच सकता हो। राजनीति के अंदर सबसे महत्वपूर्ण होता है, चाहे राजनीतिक दल जो भी होते हैं, उनके लिए सबसे महत्वपूर्ण होता है कि उन चेहरों को मैदान में उतारा जाए जो जीत करके आ सकते हों। तो इस लिहाज से मैं आज आपको बता रहा था कि हिसार हुआ, फतेहाबाद हुआ, इसके साथ साथ जो बाकी सीटें हैं, चाहे वो सिरसा है, यमुनानगर है, गुरुग्राम है, इन तमाम पर पंजाबी समाज की डिमांड भी है और पंजाबी समाज की इच्छा भी है और पंजाबी समाज चाहता भी है कि कांग्रेस उनको कंसीडर करे। आप हमारी बात से कितना सहमत हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं और जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें desh rojana।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें desh rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।